इस वेब सिरीज में मुखे किरदार में नजर आ रही है निमृत को और साथ ही नजर आ रही है कितिका यह सिरीज अविनाश अरुन दवारा डिरेक्ट की गई है साथ बहर बेटियाने की निमृत गितिका और अविनाश से मुलाकात और जानी स्कूल ओफ लाइस की कहानी हुआ एँ हलोड मैं हुँ भावना और आप देख रहे हैं आज चक्छूल ओफ लाइस की तीम यहां गितिका अविनाश और す व्यद्ध आज अज चाह बहुत स्वागत है uh मुझे अविनाश और जानना है क्यां कर packet कनेत्स्या Richard आपने जब डिसाइड कि निमृत ये गारेक्टर प्ले करेंगी तो कैसी इक वालिटी थी जो आपने उन में देखी जिसके लगा कि ये राइट इट है कारेक्टर बिल्कुल जैसे कि मतलब गितिका के साथ तो मैंने काम किया था और काम इसलिए किया था क्योंकि इनका मैंने कि अपने काम देखा था और वह काम देखके मुझे लगा कि यार इनके साथ डेफिनिटली काम करना चाहिए और ये जानता है तो मतलब निमृत को कुछ नहीं जानता है मतलब अधिल मेरे मतलब अवे बिल्ट बड़ करें आपको अपर अप्रोच करें बड़ एक नहीं अपुरी होगे अपुरी होगे अपुरी होगे अपुरी होगे यस लवली जब यह स्कृट आपके पास पहले आई निमृत दो ऐसी चीज़े जिसके वज़े से आपने स्कृ बोला अफ़को आपको चालेंग रोल्स पसंद है बड इस चारेक्टर के में ऐसी क्या बात थी दो ऐसी क्या चीज़ थी जो आपको बहुत सिर्फ क्यारेक्टर के बारे में दो बाते एक तो मैंने पहले कभी एक ऐसा वर्ल्ड एक ऐसी दुनिया नहीं नहीं करी है एक स्कूल एक बोर्डिंग स्कूल और एक ऐसा मैटर जो एक बहुत ही सेंसिटिव और डिलेकित लिएक स Iraq बाते हाँ लाइद साथ एक डिल्मा करता है और एक चारेक्टर का एक जो दिलेमा होता है पिली आप लिए दुम आप घ्राथः वाली है वह निय जो वाली बात हैansa मैंने खभी एक इसरूर्ण करी थी ऐसार Alexandra करी किसी भी पार्ट में आज तक नहीं एक अगी यहके रहे स कि कितना आप सरलता से इस जर्नी में निकल पाएंगे किस आम अच्छली जुस्ट रावलिंग, मैं से स्टोरी के साथ चल रही और मैं देख रही हूं कि क्या हो रहा है और वो पर्सपेक्टिव है एक और इस वरी रही इस वरी इस बोलना नहीं चाहती उसके बारे तो बाएंगे अप बिखेक्ता है वहां आप चाहती है लिए है प्र memb लिटा कि दाख देगां तो बहुत है वहां था है टो रहा है है और यह नहीं स्कोछिप यह भागोडिव ए दोरी चाहिव टोड़ी कॉलिटी इस एक शर्पार इस चाहिए है, तो वह मैंने बहुत कम इस् पर वहाँ ज़से हैं तो नहीं पता कि आम आपको नहीं पता कि आपको लुख इसता उजए पखारिकार कर पाएंगे कि यृजए. तो उसके ऑपनी पिलिया एंदर तो किया भोल भाती रहें, बोल पाती है। वह भी प्रेहा सफर है तो मुझे बहुत प्रवर नगा नन दितना कि वार मुझे ने लिए ओन जी जा आजी ज़िए जाए क्या रिता है क्योंकि पता चलता है यह बिल्कुल भी असाल नहीं आपके लिए यह अपके लिए यह इस तरीके साथ इस तरीके साथ और दिए लुक इस अपर्स अपर्स पहले इस पता था यह तो बहुत ही डिफिकल्ल कारेक्टर होने बाला लगा था इस उपला जितना जाद पड़ती गई वो अदिए तो बहुत लग थी वो पर लगए वो वो बड़ से ने देख टी अलगए तो सब्सक्तव कर दो चीज़ए में पहले, तो जो प्र्रॉण नगट थी रखाय थी चीज़ए अज़ए नगसा पहले पहले नहीं तो बढ़ना प्रदीना तो दो भी अगना भी यह विक नोसी तो मेण रिच करता है यह जो आपर कको आप शोगे आपना ऑचालेगा देह को चालेगा इसी यह जोग आपना अपना क्यों और छ जिए पीज सवा प्रो expect कि तुम कि मुझे जाए कि मैंने करेंग घ्या है जो मुझे लगता हैं वेर्या जम आना है तुम यह तो बोलने के भी बात नहीं है, of course, we are gonna watch the show अब एक लेस्न जो आपने ये चारेक्टर क्योंकि एक लेस्न होता है कि आप एक चीज सीखते हो, कुछ भी करते हो तो एक नहीं चीज सीखते हो इस चारेक्टर से या ये ये शो करने के बाद, what is that one lesson which you have learned? the choice to be a mother, एक माँ बनने की choice, एक अरत पिछ होड़ दी जाए तो अच्छा होगा that's a lesson, one to bring a life in this world is a huge responsibility, should be taken care, should be taken with a lot of care, when I choose that, मुझे तरिशा बहत याद है वाव, lovely, that's actually a very very important point, Nimrit, the same question to you as well, what is that one lesson or one thing that you have learnt after the show ended or you wrapped up shooting? I think, we all have a phase in a childhood when you have a fear or an inhibition or a personality, when you have a personality and you build on it and as an adult it becomes a form and you realize that I can play a car, I can go to the club and you grow up. So as a child, which came in a phase when I had a fear of something, so after showing this story, I had to think about it, that I had to resolve those things at that time, I had to figure out a little bit, that I have to leave it, it is a baggage, it is a baggage, it is a gift, it is a gift. Right. You know, it took me a little time to do it. So after showing this show and playing the part of Nandita, I definitely realized that you will be more in your life when you will leave your previous life, you know? Yeah, and it is important too. So that is something I learnt. Wow, Avinash, now tell me about it. No, I don't know about it at a philosophical level, but I guess, one of the things that you try to tell honestly, is that when you get so much support and support, you know, so I am extremely thankful to Hotstar and BBC India for trusting us with this concept. And because I always felt like it's very difficult sort of a concept just to put this, put it across, you know? Yeah, yeah, agreed. And that's what happened and I think that I guess, yeah, it's my learning lesson is that like, yeah, keep believing in yourself. Yeah. And things will sort of like suggest. And it has, I mean, we are looking, I am already looking forward to seasons because I feel that it is going to do really great. But now, apart from the show, I know that Kans is something which is really trending and you are not a new person. I mean, you have walked through that thing two times, if I am not mistaken, right? Let me tell you a little bit, because what happened today is that Kans, we have almost read the red carpet look, because no one is talking about films, which is what it is really for. You went both times for films. I want to know, how do you look at it? When do you want to, is there a, are you looking for projects which can probably, or do you see India going more forward when it comes to representing our films or abroad? Well, it depends from year to year. What is the production of this year? What is the work that comes in front of this year? You know, every year is not like another year. It's just that. And honestly, if there is an X factor, there is a sex appeal, I would like to say. Kans Film Festival at the end of the day has a very, very massive appeal. All of us look at the red carpet. If you are watching films or brands or endorses, whatever you are watching. It is entertainment at the end of the day. And I think that today's life, when we have such information, in any case, there is social media, there is Instagram. There is this and that. So, we say one thing, it shouldn't happen. It will happen. It will happen. It will happen. So, we enjoy it and what we are doing, we do it together. Everything can coexist. I think the people who want to reach films, they want to reach them. They want to reach them. They want to reach them. Okay, they want to reach them. I think it's all fair at the end of the day. And sometimes you watch such actors who are doing good films and in high fashion looks. Yeah. How much fun. Everything is together. Absolutely. Everything is together. Everything is together. But on that note, thank you so much. School of Lies is released on Disney Plus Hot Star on June 2nd. On that note, thank you so much and I hope that the series does really well. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.